हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम देख रहे हैं कि आने वाला जो नया महीना है वो आपके लिए क्या कुछ लेके आएगा, ये तो आपको पता ही है, आपने बहुत सारे वीडियो देखे भी हैं इस टॉपिक पे। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि क्या गाइडेंस है आपके लिए और कैसा वक्त आपका रहने वाला है दिसंबर में। तो सलाह बहुत ज़रूरी होती है हर इंसान के जीवन में। सलाह जो होती है, अगर अच्छी सलाह मिल जाए ना तो उसके जीवन के जो रास्ते होते हैं बहुत आसान हो जाते हैं। हाँ, परिश्रम करना पड़ता है, मेहनत करना पड़ता है, वक्त के हिसाब से ही चीज़ें मिलती हैं, लेकिन सलाह बहुत ज़रूरी होती है, गाइडेंस। तो हम आपके लिए गाइडेंस देख रहे हैं। ये जो आने वाला नया महीना आपके लिए होगा, दिसंबर का जो नया महीना है जो स्टार्ट होने वाला है, आप अगर देख रहे हैं इसको दिसंबर में, तब भी ये आपके पूरे दिसंबर के लिए रहेगा। जैसा कि आपको पता है कि साल का ये आखिरी महीना होता है, एक नई शुरुआत की ओर हम सब जा रहे होते हैं, तो एक नई शुरुआत होगी, वो तो होगी ही होगी 2022 की। लेकिन ये जो साल का आखिरी महीना आपसे क्या कह रहा है, क्या सलाह है आपके लिए इस महीने के लिए। अगर कोई इम्पोर्टेंट काम है आपका, कुछ भी आप करने वाले हैं इस महीने, आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। ये एक तरह की जनरल रीडिंग है, सबके साथ कनेक्ट नहीं होगी, ये बात तो मैं आपसे हर बार कहती हूँ और इस बार भी कहूँगी, सबसे कनेक्ट नहीं होगी। विश्वास है तो आप देख सकते हैं, आपके ऊपर है, आप फॉलो करना चाहें ना करना चाहें, आप एंटरटेनमेंट के तौर पे देखना चाहते हैं, बिल्कुल आपकी इच्छा है, आप जैसा चाहें वैसा वीडियो देख सकते हैं। कोई भी किसी भी तरीके का आपके ऊपर प्रेशर नहीं है कि आप वीडियो को देखें, माने बातों को। आप एक एंटरटेनमेंट के तौर पे इसको देखिए, मज़ा देखिए कि मज़ा लीजिए, क्या कितने ऐसा जानने को मिलता है, कितना आपके लाइफ से कनेक्ट हो रहा है, कितना नहीं कनेक्ट हो रहा है। लेकिन जिन लोगों को विश्वास है और जिनको लगता है कि नहीं ये सब चीज़ें आपके साथ कनेक्ट होती हैं और आपके साथ होती भी हैं, तो आप बिल्कुल फॉलो कीजिएगा, बिल्कुल सीरियस होके। क्योंकि जहाँ तक बात होती है Tarot reading में, अगर आपको भरोसा है, विश्वास है तो चीज़ें काम करती हैं, लेकिन अगर आपको भरोसा नहीं है तो चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो आप समझ ही गए हैं, गाइडेंस की वीडियो है। आने वाला जो समय है आपका कैसा होगा, आपके सामने यहाँ पे बस दो नंबर दिखाई दे रहे हैं, सिंपल दो नंबर हैं, वन टू। वन टू में आपको जो भी सही लग रहा है रीडिंग के लिए चुन लीजिए। इसमें से जो भी आपका कार्ड होगा आप देखिएगा, सुनिएगा। अगर आपको लगे कि आपके लिए है तो आप फॉलो कीजिएगा, नहीं आपको लगता है तो सेकंड वाला भी सुन लीजिएगा, हो सकता है कि उसमें आपके लिए हो बातें। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट हो उससे पहले छोटी सी बात जो मैं आपको आजकल हर वीडियो में कह रही हूँ कि मेरी वॉइस थोड़ी सी ख़राब हो गई है, थोड़ा गले में दिक्कत है, तो इसकी वजह से हो सकता है कि आपको कुछ मेरी बातें कभी ना समझ में आए, तो उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको बहुत अच्छे से बहुत क्लियर आवाज़ समझ में आए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले नंबर से। जिन लोगों ने भी पहला नंबर चुना है, ये जानने के लिए कि जो आने वाला महीना है आपके लाइफ में, दिसंबर का जो महीना है, वो आपके लिए क्या गाइडेंस दे रहा है आपको, कि आपको क्या सलाह माननी चाहिए, क्या सलाह आप मानेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे साईं बाबा के डेक को ले रहे हैं।
नए महीने की शुरुआत हो और साईं बाबा के कार्ड्स हो तो कितनी अच्छी बात है ना। और यहाँ से आपको बहुत अच्छी गाइडेंस मिलेगी हमेशा की तरह। तो अभी हम देखते हैं जिन लोगों ने भी नंबर वन चुना है उनके लिए क्या गाइडेंस है। सबसे पहली बात आपको ध्यान रखनी है मौन, ठीक है। मौन की भाषा सीखनी है आपको, हजारों शब्दों से भी ज़्यादा ये कारगर है। तो ये दिसंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है। हो सकता है कि आप कुछ ऐसी बातें बोल दें जो आप बोलना नहीं चाहते हैं, या फिर आपका बात का मतलब वो ना हो, लोग कुछ और मतलब निकाल लें बातों का, इसलिए कम से कम बोलें और बहुत ही सोच समझ के बोलें। जब भी बोलें बहुत सोच समझ के बोलें। तो ये है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए गाइडेंस है खास तौर पे दिसंबर के महीने के लिए, ठीक है। आइए गाइडेंस और देखते हैं। आत्मा का सफर, मैं मार्ग पथ जरूर बताऊंगा, लेकिन आपको अकेले ही रास्ता तय करना होगा। अगर आप बहुत समय से परेशान हैं, आपको समझ में नहीं आता है कि आपको क्या करना है, क्या से लाइफ में आगे बढ़ना है, आपको कोई रास्ते नज़र नहीं आ रहे हैं, कहीं से उम्मीद नज़र नहीं आ रही है, आपको दिसंबर के महीने में इतनी समझ आ जाएगी कि आपको क्या करना है जीवन में और किस तरीके से आगे बढ़ना है, ठीक है। ये समझ आपको अपने आप महसूस होगी कि आपको लगेगा नहीं अभी आप बहुत पॉजिटिव हो गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें अपने आप आपके साथ होंगी दिसंबर के महीने में। तो ये था आपके लिए, ठीक है। दो संदेश मैंने देखे साईं बाबा के कार्ड से जो गाइडेंस के तौर पे है। बहुत बड़ा वीडियो हम नहीं बनाएंगे क्योंकि देखिए क्या होता है, जब ज़्यादा कार्ड्स हो जाते हैं तो आप उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो बेहतर यही होगा कि जिन लोगों के साथ भी कनेक्ट हुआ है वो समझ गए होंगे, अगर नहीं आपके साथ कनेक्ट हुआ कोई बात नहीं, सेम टॉपिक पे वीडियो फिर बनेगा तो आप देख लीजिएगा, ठीक है, आपके साथ कनेक्ट ज़रूर हो जाएगा। आइए और गाइडेंस देख रहे हैं नंबर वन वालों के लिए, और हमें क्या कार्ड बताते हैं आपके लिए कि ये जो दिसंबर का महीना है उसके लिए आपके लिए क्या सलाह है। पहला कार्ड जो आ रहा है बहुत अच्छे मौके लेके आएगा आपके लिए। नॉट द राइट टाइम, कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा सोच समझ के करें। ठीक, एक्शन, एक्शन के लिए भी कार्ड है, डोंट स्टॉप, आपको रुकना भी नहीं है। देखिए क्या है ना, अब ये आपके लिए गाइडेंस है किस तरीके से है मैं आपको बताती हूँ। आपके जीवन में जो आप चाहते हैं, जैसा आपने लक्ष्य बनाया है, आपको मौके मिलेंगे अपने आप को साबित करने के लिए। कोई डिसीजन अगर आप फिलहाल जब इस वीडियो को सुन रहे हैं, अगर आप लेना चाह रहे हो तो लीजिए, डिसीजन तो आपको लेना है लाइफ में, हमेशा कंफ्यूजन में नहीं बैठना है, लेकिन बहुत सोच विचार के, ठीक है। और कुछ ऐसा है कि आप सोच रहे हैं कि छोड़ देना चाहिए और शायद आपके लिए नहीं है ये फील्ड, आपके लिए ये काम नहीं बना है, आपको सफलता नहीं मिलेगी, अगर ये सब बातें आपके माइंड में चल रही हैं तो फिर आपके लिए थोड़ा अभी सोचना चाहिए आपको इस बारे में। नहीं, ऐसा नहीं है कि आपके लिए कुछ बना नहीं है, समय आएगा, आपका भी समय आएगा, आपको भी मौके मिलेंगे जीवन में खुद को साबित करने के लिए, लेकिन थोड़ा सा वक्त लगता है ना, रुकना नहीं है, आपको काम करते रहना है किसी भी चीज़ में। अगर आप पढ़ाई करते हैं, बिजनेस करते हैं, कोई वर्क करते हैं तो हमेशा आपको काम करते रहना है और डिसीजन लेते हुए आगे बढ़ता बढ़ना है, रुकना नहीं है। अभी समय सही नहीं है, थोड़ा सोच विचार कीजिएगा। जब अभी दिसंबर स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद आप अपना जो डिसीजन लेना चाहते हैं, जैसा करना चाहते हैं करें। और यही आपके लिए सलाह है, बहुत अच्छी सलाह दिख रही है दिसंबर वालों के लिए। खासतौर पे आपको मौन रहना है, आपको आपके जीवन का लक्ष्य समझ में आएगा और जो समझ में आ जाएगा तो आपको रुकना नहीं है, आपको काम करते रहना है, आगे बढ़ते रहना है, आपको डिसीजन लेते रहना है। डिसीजन अगर आप लेते हैं जल्दी तो आपको उसका रिजल्ट भी देखने को मिलेगा। अवसर आ रहे हैं आपके लिए, बहुत सारे अवसर आ रहे हैं, तो आपको उसका मौका, जो मौका आपको मिलेगा जीवन में, उसका आपको फ़ायदा भी उठाना है, उसके लिए आपको तैयारी करते रहना है, रुकना नहीं है, ठीक है। अगर स्टूडेंट हैं तो, तो आपके लिए समझ में आपको आ ही गया होगा आपको क्या करना है। अगर आप बिजनेस करते हैं तब भी आपको समझ में आ गया होगा, जो काम आप कर रहे हैं आपको करते रहना है, ठीक है। तो ये सलाह आपके लिए है। और जो लोग की शादी हो चुकी है, आप हाउस वाइफ हैं, आपके लिए क्या सलाह है, ध्यान दीजिएगा। मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था आपको कि मौन रहना है, हो सकता है कुछ बातें आपके ज़्यादा बोल देने से बिगड़ जाए, तो इसलिए मौन रहिए। देखिए, पहले समझ लीजिए कि जो सिचुएशन है वो क्या है, उस हिसाब से आपको बातें करनी है। तो ये था आपके लिए गाइडेंस। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए अब देख लेते हैं जिन लोगों ने भी सेकेंड नंबर चुना है, ठीक है, सेकेंड नंबर का कार्ड आपने चुना है। आइए देखते हैं हमें क्या पता चलता है कि दिसंबर के लिए आपके लिए क्या सलाह है। तो दिसंबर के लिए जो आपके लिए कार्ड आ रहा है वो हम देखते हैं क्या है। नंबर सेकेंड, पवित्र पुस्तकें पढ़िए, आपने जो भी सीखा उसे व्यवहार में उतारिए और अप, अपनी जानकारी को ज्ञान में बदल दीजिए, ठीक है। अच्छी बातें अगर आपको पता है, आपको सब कुछ समझ है, हर बात आपको पता है, तो उसको अपने जीवन में उतारिए भी। केवल जानकारी रखना ही आपके लिए अच्छा नहीं है। आपको जानकारी अगर है, आपको किसी अच्छी बातें का ज्ञान है, अच्छी बातें पवित्र पुस्तक है, आपको पता है कि कौन सी हैं, मैंने आपको बहुत बार बताया है, तो मुझे ज़रूरत नहीं है बार बार वही बातें करने की, लेकिन फिर भी मैं आपको बता सकती हूँ क्योंकि हो सकता है कि कुछ नए लोग हों, उनको समझ में ना आ रहा हो कि पवित्र पुस्तकें क्या हैं। पवित्र पुस्तकें वो सारी पुस्तकें हैं जो हर धर्म में बहुत पवित्र मानी जाती हैं। हमारे हिंदू धर्म में गीता है, हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, सब कुछ सीखने को मिलता है, ठीक है। उसी तरीके से हर धर्म में अपनी अलग अलग एक पुस्तकें हैं। आप चाहें तो अपने धर्म की पढ़ें, नहीं आपको आप पढ़ चुके हैं और आप कुछ और पढ़ना चाहते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे धर्म हैं, आपको अच्छी अच्छी पुस्तकें मिलेंगी पढ़ने को, आप पढ़ें। लेकिन पढ़ें, पढ़ने से भी ज़रूरी है कि आप पढ़ने के बाद उसको अपने जीवन में लागू करें, ठीक है, तभी आपको अपने जीवन में वो चीज़ मिल पाएगी जिसकी तलाश आपको है। आइए देखते हैं एक और संदेश दिसंबर के लिए क्या है। दिसंबर में ये काम आप कीजिएगा ज़रूर, ठीक है। <clears throat> तो सेकेंड नंबर का जो कार्ड आया है आपके लिए, आप मेरे जैसे ही हैं, वे जो कंगाल हैं, भूखे हैं और दुखी हैं, मैं उनके करीब हूँ। ठीक है, ये सलाह आपके लिए है December के महीने के लिए। ईश्वर हमेशा आपके करीब है। December के महीने में आपको ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि अगर आपके जीवन में कष्ट है, अगर आपके जीवन में बहुत दुख है, अगर आपके जीवन में बहुत कठिनाइयाँ हैं, तो इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि ईश्वर आपके साथ नहीं है। अक्सर हम लोग सोचते हैं जब बहुत सारी खुशियाँ होंगी, बहुत सारा धन होगा, तभी ईश्वर की कृपा हमारे ऊपर है। पर ऐसा सच नहीं, सत्य नहीं है, ऐसा सच नहीं है, ये सच नहीं कहा जा सकता है। क्यों? ज़रूरी नहीं है कि ईश्वर का आशीर्वाद हमेशा आपको पैसे के रूप में मिले, हमेशा आपको खुशियों के रूप में मिले। ईश्वर का आशीर्वाद तो आपको बहुत सारे रूपों में मिलता है, लेकिन महत्व तो हम देते हैं केवल जब जब हमें बहुत सारे पैसे मिल जाते हैं, बहुत सारा धन मिल जाता है, हम बहुत खुश रहते हैं, तब हमें लगता है कि ईश्वर हमारे साथ हैं। लेकिन जब हम दुखी होते तो हमें लगता है कि ईश्वर हमारे साथ है ही नहीं, क्योंकि हम दुखी हैं। जब हम सुखी होंगे तभी ईश्वर हमारे साथ होंगे, तभी ईश्वर का आशीर्वाद होगा, बट ऐसा है नहीं। जब आप दुखी होते हैं, जो आपको जीवन जीने की जो एक ऊर्जा मिलती है वो कहाँ से मिलती है? वो ईश्वर के का आशीर्वाद है कि आपको इतनी ऊर्जा मिल रही है, आपको इतना साहस मिल रहा है कि आप अपने जीवन की कठिनाइयों से लड़ पा रहे हैं। अगर वो साहस आपको ना मिलता तो आज शायद आप इस वीडियो को सुन ना रहे होते। इतनी शक्ति आपके अंदर आती ही नहीं कि आप इतनी बड़ी दुख से अपने आप को निकाल पाए। तो ये दुख से बाहर निकाल पाने की शक्ति कहाँ से आती है? ईश्वर देते हैं वो शक्ति। आपको वो सब जो परिस्थितियां हैं उसको फेस करने की शक्ति कहाँ से मिलती है? ईश्वर देते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं होता है कि आप बहुत धनवान हैं तभी ईश्वर की कृपा आपके ऊपर है, आप गरीब हैं तो आपके ऊपर ईश्वर की कृपा नहीं है। ठीक है, संतोष के रूप में ईश्वर की कृपा होती है। ईश्वर की कृपा तो बहुत सारे रूपों में होती है, बस यहाँ बात ये हो जाती है कि हम महत्व किसको देते हैं। हम महत्व तब देते हैं जब हमको लगता है कि हम बहुत धनवान हैं, तभी ईश्वर की कृपा है। इसीलिए आपके लिए ये कार्ड है कि आप मेरे जैसे ही हैं, वे जो कंगाल हैं, भूखे और दुखी हैं, मैं उनके करीब हूँ। तो ईश्वर उनके भी करीब हैं जो दुखी हैं, जो कंगाल हैं, जो भूखे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि जब ईश्वर की कृपा है तो फिर ऐसी परिस्थिति बनी ही क्यों कि इंसान दुखी और भूखा और कंगाल है। तो वही चीज़ है कि जो हालात होते हैं उनसे हमें स्वयं लड़ना होता है। जो इंसान अमीर बन के बैठा है तो उसको रातों रात ईश्वर ने अमीर नहीं बनाया है, उसने भी संघर्ष किया है, उसने भी परिश्रम किया है, वो भी अपने कर्मों का ही खा रहा है। तो हर इंसान अपने कर्मों का ही खा रहा है, ठीक है। हो सकता है कि परिस्थितियां आपके जीवन में हमेशा से ही खराब रही हों, तो आप सोचेंगे कि मैंने कौन सा कर्म खराब किया है, मैंने तो हमेशा मेहनत की है। लेकिन होती बात तो यहाँ पे जन्म की भी है। हमारा जो पहला जन्म होता है, हमारा जो मतलब पिछला जन्म रहा होगा, उसमें कुछ ना कुछ तो ऐसे हमसे भूल हुई होगी, कुछ ऐसे कर्म हमसे हुए होंगे जो हमें नहीं करने चाहिए थे। इसीलिए कहते हैं कि कर्मों पर विशेष ध्यान दीजिए, क्योंकि कर्म का ही फल हमें देखने को मिलता है।
ठीक है, इस जन्म में आप अपने कर्मों का फल भोगेंगे और अगर इसमें नहीं आप काट पाते हैं तो अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो वो आपके साथ जाएंगे, अगर आपके कर्म बुरे हैं तो वो भी आपके साथ जाएंगे। तो जो आपका अगला जन्म होगा उसमें आपको वो सब चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी। इसलिए कंप्लेन नहीं करना है आपको, जो भी कुछ है उसको एक्सेप्ट करना है, ये मानना है कि ये सब कुछ आपकी ही कर्मों का फल है। जिस दिन से आप ये मानने लगेंगे कि सब कुछ आपके कर्मों का फल है, उसी दिन से आप अपने जीवन को बदलाव ला पाएंगे, चेंज कर पाएंगे, आप सुधार कर पाएंगे। ठीक है, तो ये आपके लिए गाइडेंस है। दिसंबर के महीने में अगर आपके मन में ऐसा ख्याल आता है कि ईश्वर आपके साथ नहीं है, आपको तो दुख ही दुख मिला है, ऐसा नहीं है। ठीक है, सब कुछ हमारे कर्मों का फल है। आइए देखते हैं और एंजल्स गाइडेंस क्या आ रही है आपके लिए नंबर सेकंड वालों के लिए। देखते हैं क्या कार्ड है। देखिए, जो चीज़ आप चाहते हैं वो आने वाले वक्त में बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा भी, लेकिन यहाँ पे एक वो आ रही है, मतलब एक रुकावट आ रही है। ये रुकावट आपकी मतलब कम्युनिकेशन में है। आप चीज़ों को डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं, आप अपने भविष्य को अपने माइंड में क्लियर नहीं कर पा रहे हैं। इससे क्या होता है ना, कम्युनिकेशन जो हमारा होता है यूनिवर्स के साथ वो सही से कनेक्ट नहीं हो पाता है, क्योंकि हम खुद नहीं समझ रहे होते हैं कि हमें लाइफ में चाहिए क्या, हमें लाइफ में करना क्या है, हमारा लक्ष्य क्या है, हमारा फोकस क्या है, हमें क्या चीज़ मिलेगी तो हमें ज़्यादा खुशी होगी। ये चीज़ रिलेशनशिप वालों के लिए भी है, क्योंकि ज़्यादातर लोग वहीं पे कंफ्यूज होते हैं और फिर कहते हैं हमें ये नहीं मिला, हमें वो नहीं मिला। शुरू से ही हम अपने रिलेशनशिप को एक नेगेटिव तरीके से लेके जाते हैं। ठीक है, नेगेटिव जो नकारात्मक तरीके का मतलब मेरा यहाँ इससे है कि मान लीजिए अगर आप किसी रिश्ते में हैं और वहाँ पे कास्ट का दिक्कत है, वहाँ पे धर्म का दिक्कत है, तो स्टार्टिंग से ही एक मन में होता है कि मेरी फैमिली वाले नहीं मानेंगे। जो शुरू से ही आपने उस चीज़ को अपने रिलेशनशिप में डाला है तो कहीं ना कहीं वो चीज़ तो मैनिफेस्ट होगी ही होगी। इसीलिए कहते हैं जो चीज़ आप चाहते हैं उसके लिए हमेशा क्लियर रहें और पॉजिटिव रहें। अगर आप रिश्ते में हैं तो हमेशा पॉजिटिव सोचें कि नहीं, ये मेरी फैमिली वाले मान जाएंगे, हम एक हो जाएंगे, हमारी शादी हो जाएगी, ये मेरा लाइफ पार्टनर है, क्यों नेगेटिव सोचना है। अगर आपके अंदर नेगेटिव आ ही रहा है तो फिर आपको वो रिलेशनशिप में आगे बढ़ना ही नहीं चाहिए। ठीक है, इसलिए कहते हैं कि क्लियर होना चाहिए, कम्युनिकेशन हमेशा क्लियर होना चाहिए। आपके, आपके लिए जो कार्ड्स आ रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि अभी तक आपका जो कम्युनिकेशन है वो बहुत क्लियर नहीं है।
इसीलिए आप यूनिवर्स से जुड़ना चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि आपका काम जल्दी से हो जाए, तो सबसे पहले आपको चीज़ों को क्लियर करना होगा खुद के माइंड में, कहीं और किसी से नहीं कहना है आपको। आपको खुद में ही समझ लेना है कि आपको क्या करना है लाइफ में, आपको क्या चाहिए जीवन में, आप यूनिवर्स से क्या मांगना चाहते हैं, यूनिवर्स आपको क्या दे। तो ये सारी चीज़ें आपको बस अपने आप से ही कहनी है। अपने आप से जब आप कहेंगे तो ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी यूनिवर्स को कि आपको ये चीज़ें चाहिए, आप लाइफ में ये चीज़ पाना चाहते हैं, तो यूनिवर्स आपको वो चीज़ ज़रूर देगी। हंड्रेड परसेंट आपको वो चीज़ ज़रूर मिलेगी। जब तक आप क्लियर नहीं होंगे तब तक चीज़ें लेट हो जाएंगी, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। आप दिसंबर में ही अपने लाइफ की सारी प्रॉब्लम को क्लियर कर लीजिए अपने माइंड में कि क्या प्रॉब्लम है, उसका क्या सोल्यूशन आप चाहते हैं, ये सब कुछ अपने माइंड में क्लियर कर लीजिए, यूनिवर्स तक बातें पहुंच जाएंगी। ट्रस्ट करना है अपने ऊपर, जो भी काम आप करना चाह रहे हैं उसमें सबसे पहला रोल आपका ही है। अगर आप कुछ अपना जॉब देख रहे हैं, कोई बहुत बड़ी पोस्ट पे देख रहे हैं, तो पहले आपको अपने ऊपर ही विश्वास लेना होगा कि हाँ आप उस काबिल हैं और आप पूरी मेहनत करेंगे उस पोस्ट को पाने के लिए। आप रिलेशनशिप में हैं, आपको खुद पे भरोसा होना चाहिए कि भले फैमिली वाले नहीं माने, लेकिन मेरा ये रिश्ता है, मैं इस रिश्ते को ज़रूर बनाऊंगा या बनाऊंगी, ठीक है, अपने दम पे बनाऊंगा, मुझे किसी का सहारा नहीं चाहिए, खुद पे मुझे भरोसा है कि मैं अपने रिलेशनशिप के लिए बहुत कुछ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ठीक है। तो हमेशा खुद पे ट्रस्ट होना चाहिए, उसके बाद आपके जो लक्ष्य होते हैं वो क्लियर होने चाहिए, फिर यूनिवर्स तक बात ज़रूर पहुंचेगी, ठीक है। दिसंबर में ये काम तो आप निपटा लीजिएगा, क्योंकि आने वाला साल बहुत अच्छा है आपका। जितना जल्दी अपने अंदर से आप ये सब चीज़ों को हटाएंगे ना, डाउट, ये सब चीज़ें हटेंगी ना, चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। तो ये थी आपकी लिए गाइडेंस दिसंबर के महीने के लिए। उम्मीद करते हैं कि आप सबको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.